Hello students, welcome back. आज के इस वीडियो में मैं आपसे बात करूंगा MP Vyapam Sub Engineer civil के जो एग्ज़ाम्स हुए थे प्रीवियस ईयर 2016, 2017, 2018 और 2020 के अंदर क्या कट ऑफ रही थी, उन कट ऑफ के बारे में डिस्कस करूंगा आपसे। हर कैटेगरी की क्या कट ऑफ रही थी। इसी के साथ में अभी जो एग्ज़ाम होने वाला है आपका 24 सितंबर 2022 को है, उसमें Expected cut off क्या रह सकती है, कितने मार्क्स अगर आप लेके आते हैं कैटेगरी वाइज तो आपका सिलेक्शन वहाँ से सिक्योर हो जाएगा, SAFE SCORE क्या रहने वाला है, हर कैटेगरी की बात करेंगे। इससे पहले मैं आपको बताऊंगा 2016, 17 और 18 और 20 वाले एग्जाम में क्या कट ऑफ रही थी। ये जो मैं आपको कट ऑफ बताने जा रहा हूँ बच्चों, ये cut off average cut off है, क्योंकि डिपार्टमेंट्स बहुत ज़्यादा होते हैं, कट ऑफ डिपार्टमेंट वाइज निकलती है। तो उन सब डिपार्टमेंट को मैंने देखा और क्या कट ऑफ रही थी, बाद में मैंने उसका एवरेज निकाला। तो एवरेज कट ऑफ की अगर बात करें तो यूआर कैंडिडेट के कैंडिडेट को 2016 के अंदर एक सौ इकसठ पॉइंट दो एक नंबर पे दो एक सौ इकसठ पॉइंट दो एक मार्क्स पे सिलेक्शन हो गया था। ओबीसी की बात करें एक सौ अड़तालीस पॉइंट एक तीन मार्क्स, एससी एक सौ बत्तीस पॉइंट तीन तीन मार्क्स और एसटी एक सौ सत्रह पॉइंट एक सात मार्क्स पे सिलेक्शन हो गया था। ये कट ऑफ 2016 की है। 2017 की अगर बात करें, 2017 की अगर बात करें तो यूआर कैंडिडेट जनरल के लिए 159.54 कट ऑफ रही थी, ओबीसी के लिए 148.69 कट ऑफ रही थी, एससी के लिए 140.40 कट ऑफ रही थी और एसटी के लिए 133.33 कट ऑफ रही थी। ठीक है, कट ऑफ 2017 वाली कम है एज कंपेयर 2016, अप्रोक्सीमेट बराबर ही, थोड़ी सी स्लाइटली कम है। ठीक है, क्योंकि नंबर ऑफ पोस्ट बढ़ती है तो कट ऑफ ऑब्वियसली कम होगी। अगर 2018 की कट ऑफ की बात करें आपसे तो यूआर कैंडिडेट की कट ऑफ जो है वो रही थी 165.33, ओबीसी की 158.09, एससी की 148.17 एंड एसटी की 136.91 कट ऑफ रही थी। अगर 2020 की बात करें बच्चों तो इसके अंदर आपके यूआर की कट ऑफ रही थी 143.85, 141.21, एससी की 139.45 एंड एसटी की 111.05। तो 2020 की कट ऑफ सभी 2016, 17, 18 से सबसे ज़्यादा कम किसमें है, 2020 वाले एग्जाम के अंदर है, क्योंकि यहाँ पे नंबर ऑफ पोस्ट जो है वो ज़्यादा थी। और डिपेंड करता है कि आपका लेवल ऑफ एग्ज़ाम क्या है, उसका लेवल क्या है, टफ है या फिर इजी है, उस पर भी डिपेंड करता है। Generally MP Vyapam Sub Engineer के एग्ज़ाम जो होते हैं वो ईजी होते हैं। अगर आपने अच्छा पढ़ रखा है तो आपके क्वेश्चन अच्छे हो जाएंगे और आपका स्कोर भी अच्छा होगा, नेगेटिव मार्किंग इसमें रहती नहीं है। अगर मैं आपसे 2022 के कट ऑफ की बात करूं, जो अभी अपना एग्ज़ाम है 24 सितंबर को, है ना, 24 सितंबर को जो हमारा एग्ज़ाम है, तो इसके अंदर कट ऑफ क्या रहने वाली कि आप कितने मार्क्स लेके आएँ तो आपका सिलेक्शन जो है वो यहाँ से सिक्योर हो जाएगा। तो वन बाय वन सभी कैटेगरी की बात करूंगा, मैं यहाँ पे ई डब्ल्यू एस की भी बात करूंगा। तो अगर कोई स्टूडेंट यूआर का है, ठीक है, अदर स्टेट का या फिर एमपी का यूआर का कैंडिडेट है, तो उसे कितने मार्क्स लाने होंगे तब उसका सिलेक्शन जो है वो सेफ हो जाएगा। SAFE SCORE क्या रहेगा 2022 एग्जाम के लिए? तो ये जो SAFE SCORE आपका रहने वाला है बच्चों, ये आपका रहेगा 142 मार्क्स से लेकर एक सौ बावन मार्क्स के बीच में। अगर आप मार्क्स लेके आते हैं तो आपका सिलेक्शन श्योर हो जाएगा। 142 से लेके 152 मार्क्स के बीच में आपका सिलेक्शन सेफ रहेगा, ठीक है, ये SAFE SCORE आपके लिए है। अगर ओबीसी की बात करें इसी तरीके से तरीके से तो ये स्कोर आपका रहेगा 138.43 मार्क्स, 138 से लेके 143 मार्क्स। अगर इतने मार्क्स अगर लेके आते हैं तो आपका सिलेक्शन सिक्योर हो सकता है, ठीक है। एससी की अगर बात करें तो एससी कैंडिडेट के लिए जो कट ऑफ रहेगी स्टूडेंट्स, ये रहेगी 122 से लेके 128 के बीच के अंदर, ठीक है। और एसटी की बात करें आपसे तो इसकी कट ऑफ रहने वाली है 114 से लेकर 120 मार्क्स के बीच में, ठीक है। ये तो मैंने बात करी U R, O B C, S T और एस टी और एस सी के कैंडिडेट के लिए। अगर मैं आपसे ई डब्ल्यू एस की बात करूं तो ई डब्ल्यू एस की कट ऑफ जो है वो ओ बी सी के नियर अबाउट रहने वाली है, जो कि मैं कह सकता हूँ 135 से लेके 145 अगर मार्क्स लेके आते हैं, अगर आप ई डब्ल्यू एस कैंडिडेट के हैं तो आपका सिलेक्शन सेफ हो सकता है, आपका सिलेक्शन यहाँ से सिक्योर हो जाएगा। तो कुल मिला के मेरा कहने का मतलब यही है कि आपका टोटल 200 मार्क्स का पेपर रहेगा, जिसके अंदर 100 टेक्निकल रहता है और 100 ही आपका नॉन टेक रहेगा, ठीक है। तो टेक्निकल के अंदर मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा आप इतना पढ़ लीजिए लास्ट 20 डेज़ के अंदर कि आप 85 मार्क्स लेके आ जाएं, 85 प्लस मार्क्स लेके आ जाएं। अगर नॉन टेक की बात करें तो इस 100 में से आप 70 मार्क्स लेके आ जाएं, है ना। तो 70 प्लस 85 अप्रोक्सीमेट 150 के प्लस आप पहुंच जाएंगे तो आपका सिलेक्शन सिक्योर हो जाएगा। टेक्निकल के अंदर अस्सी पचासी मार्क्स तो आपको लेके ही आने हैं, ठीक है। और लेवल एग्जाम का बहुत ईजी रहता है, मॉडरेट टू ईजी रहेगा, ठीक है। और आपका यहाँ पे एक प्लस पॉइंट ये है कि नो नेगेटिव मार्किंग, किसी प्रकार की कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं है, तो सारे के सारे 200 क्वेश्चंस आपको अटेम्प्ट करके आने एग्जाम के अंदर, ठीक है। अभी तक जितना आपने पढ़ रखा है, जितने शॉर्ट नोट्स बना रखे हैं वो उसका रिवीजन करते रहें, ठीक है। और जितना भी अभी तक जो है मटेरियल आपने रेडी कर रखा है एक्स्ट्रा वो कुछ नहीं पढ़ना है लास्ट 20 दिन के अंदर, ठीक है। जितना अभी पढ़ रखा है उनका रिवीजन करना बहुत ज़रूरी। अगर कोई आपने टेस्ट सीरीज ले रखी है तो टेस्ट सीरीज लगा दीजिए, आपको वहाँ से एनालिसिस हो जाएगा कि आपके कौन से सब्जेक्ट में कितने मार्क्स आ रहे हैं, कौन सा सब्जेक्ट आपका वीक है, तो उसे आप कवर करें। और अभी जितने भी आपने टेस्ट सीरीज लगा रखी है उनके सॉल्यूशंस ज़रूर देखें, वहाँ से आपको कहीं ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा। Revision is the main key for selection. Revision करेंगे तो ही आपका सिलेक्शन होगा। प्रैक्टिस बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, है ना, प्रैक्टिस ही आपको परफेक्ट बनाएगी। तो ये जो कट ऑफ मैंने आपको बताई है, ये कट ऑफ रहने वाली, अगर आप इतने मार्क्स लेके आत, आते हैं, जो भी आप कैटेगरी के अकॉर्डिंग है, U R, O B C, S C, S T या ई डब्ल्यू एस, तो ये आपकी कट ऑफ रहने वाली है। अगर बात करूँ फीमेल की तो इससे आप सात आठ number U R O B C S T S C E से कम कर लीजिए, है ना। तो इतने अगर मार्क्स आप लेके आते हैं तो आपका सिलेक्शन जो है वो सेफ हो जाएगा, सिक्योर हो जाएगा, ये आपका SAFE SCORE है। तो I hope कि आपको वीडियो पसंद आया होगा, अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो इसको सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स के साथ में शेयर ज़रूर करें, है ना। चलिए तो अभी के लिए इतने ही, बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय जवान, जय किसान।